हेलो बच्चों, आप सभी को नमस्कार, जय हिंद। बच्चों, आज मैं आपको कराऊंगा मैथ और कक्षा छः रहेगी इसमें और अध्याय सात है। अध्याय का नाम रहेगा भिन्न, भिन्न या फ्रैक्शन। तो इसको करेंगे हम। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, इस चैनल के माध्यम से आपको साइंस और मैथ की तैयारी कराई जाती है। यदि आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब करें, घंटी के बटन को भी दबाएं और अपने दोस्तों को भी इसे शेयर करें ताकि सभी वीडियो आप तक पहुंच जाए। ठीक है बच्चों, तो चलिए शुरू करते हैं। भिन्न, भिन्न में परिभाषा है, भिन्न वह संख्या है, देखिए भिन्न वह संख्या है जो एक पूर्ण का भाग निरूपित करती है। यह पूर्ण एक अकेली वस्तु हो सकती है अथवा वस्तुओं का एक समूह हो सकता है। ठीक है, तो भिन्न क्या होती है, एक पूर्ण का भाग होता है। ये कोई भी एक पूरी चीज़ होती है, उसका एक भाग जब हम निरूपित करते हैं तो वो एक भिन्न होती है। तो जैसे तो जैसे आपके पास, तो जैसे आप देख रहे हो, ये एक पूरा सर्कल है और इसमें मैंने चार भागों में इसको डिवाइड कर दिया है। अब इनमें से देखो, चारों में से एक को मैंने डॉटेड कर दिया है, बाकी तीन रह गए। तो अगर मैं बोलूं कि आपको ये भाग निकालना है, ये कितना भाग होगा, तो हम क्या करेंगे, इसके ये पूरा क्या है, एक, और एक में कितने भाग हैं, एक दो तीन चार। तो पूरी एक वस्तु है, उसके चार भाग हैं। तो जो भी टोटल भाग होते हैं हम उसको नीचे लिख लेते हैं लाइन लगा के। जैसे इसमें कितने भाग हैं टोटल, चार, तो हमने चार नीचे लिख दिया। ठीक है, और जितने भाग को हमने निकालना है, जैसे हमने निकालना है इस डॉटेड भाग को, इस शेडेड भाग को, तो हम जितने भाग में ये है उसको ऊपर लिख लेते हैं। तो एक भाग में है ये, चारों में से एक भाग में है तो एक ऊपर लिख लेंगे। तो जो हमारा शेडेड भाग है उसका जो निरूपण है वो एक बटे चार भिन्न कर रही है। ठीक है, तो आपका सबसे इजी वे यही रहता है कि कोई भी आप वस्तु देखो, उसमें टोटल कितने भाग हैं वो नीचे लिखो और जितने भाग की वो कहता है वो ऊपर लिख दो, तो वो उसकी भिन्न बन जाती है। ठीक है, तो चलिए अब एक्सरसाइज कर लेते हैं।
तो इसमें एक और बात है याद करने की, जो ऊपर संख्या आती है उसे हम अंश बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अंश। और जो नीचे होती है उसे हर बोलते हैं। ठीक है, तो भिन्न में दो भाग होते हैं, एक ऊपर वाली संख्या होती है जो अंश और नीचे जो संख्या होती है हर। ठीक है, अंश और हर। उसके बाद है आपके पास, आपके पास प्रश्नावली 7.1 आ गई है। इसमें हम करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन में ये बोल रहा है कि छायांकित भाग को निरूपित करने वाली भिन्न लिखिए। तो आपको चित्र दिया गया है ऊपर, उसमें आपने जो छायांकित भाग है, छायांकित भाग का मतलब है जितने भाग में ये ब्लू रंग हो रहा है उसको आपने निरूपित करना है। तो इसमें देखिए ये जो आपके पास चित्र है ट्रायंगल, इसके अंदर चार भाग बने हैं, एक दो तीन चार। तो चार भाग हैं इसमें, तो, तो चार भाग हैं टोटल कितने हैं? चार भाग, तो नीचे चार लिख लेते हैं। ठीक है, और कितने भागों में ब्लू कलर है तो एक और दो, दो भागों में कलर है तो दो ऊपर लिख लेते हैं, तो ये एक भिन्न बन गई। ठीक है, फिर दूसरा पार्ट है आपके पास, दूसरे पार्ट में देखिए ये आपके पास कितने हैं टोटल, टोटल है तीन, तीन छः और तीन नौ, नौ भाग हैं इसमें। तो आप क्या कीजिए, टोटल जो है उसे नीचे लिख लेते हैं, नौ भाग हैं। और कितने भागों में कलर है तो इनको काउंट कर लीजिए, तीन और दो पाँच और तीन सात, तो सात भागों में जो है कलर है, तो सॉरी आठ भागों में कलर है, एक में नहीं है, तो ऊपर आठ लिख लेते हैं, तो ये इसकी भिन्न बन जाती है। ठीक है, फिर थर्ड पार्ट में देखिए, थर्ड पार्ट में ये क्या कह रहा है, अब इसमें देखिए, इसमें दो भाग छायांकित थे और टोटल इसमें चार भाग हैं, एक दो तीन चार। तो जो चार टोटल भाग थे तो नीचे लिख लिया और दो छायांकित भाग हैं तो दो ऊपर लिख दिया, तो ये भिन्न आ गई। ऐसे ही आपके पास इसमें देखिए टोटल इसमें नौ भाग हैं, ठीक है, तो नौ हमने नीचे लिख लिया और इसमें आठ भागों में डोटेड है, छायांकित है, तो मैंने आठ ऊपर लिख दिया। ठीक, फिर उसके बाद देखिए इसमें टोटल कितनी बॉल्स हैं, तो इसमें आठ बॉलें हैं, तो आठ हम नीचे लिख लेंगे। जो टोटल बॉल्स हैं वो आठ हैं, तो आठ नीचे लिख दिया। और कितनी बॉल्स के अंदर डॉट लगे हुए हैं, तो चार के लगे हुए हैं, तो चार ऊपर लिख दिया। तो इस तरह से ये फ्रैक्शन बन गई। अब ऐसे ही ये गेंद देखिए, इसमें टोटल कितने भाग हैं, तो वो है चार, तो चार हमने नीचे लिख लिया। और कितने भाग में एक ही भाग में डोटेड है तो एक ऊपर लिख दिया। तो इस तरह से आप फ्रैक्शन लिखोगे। इसका ये फोर्थ पार्ट था, ठीक है बच्चों। उसके बाद है, अब आगे है क्वेश्चन नंबर पाँच आपके पास ये, ठीक है। तो फिफ्थ में देखिए ये कह रहा है कि इसकी फ्रैक्शन लिखनी है, तो इसमें टोटल कितने भाग हैं, एक दो तीन चार पाँच छः और सात, ठीक है, दो और तीन पाँच और दो सात टोटल हैं, तो हम नीचे सात लिख लेते हैं। और कितने में हमने शेड की हुई है, एक दो तीन में शेड है तो तीन ये लिख लेते हैं, ठीक है। फिर छठा पार्ट है आपके पास, तो छठे पार्ट में देखिए क्या कह रहा है ये कि इसमें कितने फ्लावर हैं टोटल, तो इसमें चार चार आठ, ठीक है, ये देखो चार और ठीक है ऊपर चार हैं, फिर चार आठ और चार बारह, टोटल कितने हैं बारह हैं, नीचे बारह लिख लिए है। और कितने में हमने शेड की हुई है, वन टू थ्री, तीन में शेड है तो तीन लिख लेते हैं ये, तो ये आ गया आपके पास। फिर उसके बाद है आपके पास सातवां क्वेश्चन, तो सातवें क्वेश्चन में कितनी पेंसिल हैं आपके पास टोटल, इसमें दो दो चार दो छः दो आठ और दो दस, दो दो चार दो छः दो आठ और दो दस, तो हम दस नीचे लिख लेते हैं। और कितने पे हमने क्रॉस किया हुआ है, एक दो तीन चार पाँच छः, छः पे क्रॉस है तो छः ऊपर लिख लेते हैं, तो ये फ्रैक्शन आ गई या भिन्न बन गई। आठवें में आपने क्या करना है, तो आठवें में आपके पास देखिए कितने हैं टोटल ट्रायंगल, कितनी त्रिभुजें हैं इसमें, इसमें है एक दो तीन, फिर चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ टोटल हैं, तो नीचे नौ लिख लेते हैं। और कितने में शेड करी हुई है, एक दो तीन, एक दो तीन और चार, चार ऊपर लिख लेते हैं, तो ये इसकी फ्रैक्शन हो जाती है, ठीक है। तो ऐसे ही आपने अगले क्वेश्चन करने हैं, दो क्वेश्चन रह जाते हैं। तो ये दो क्वेश्चन जो है नाइन्थ और टेंथ है जो, इसको मैं आपके लिए छोड़ देता हूँ। इसमें है टोटल आठ पत्तियाँ हैं, कितनी पत्तियाँ हैं टोटल, तो इसमें देखिए टोटल आठ पत्तियाँ हैं, तो नीचे आठ लिखेंगे, ठीक है, नाइन्थ वाला है ये, तो नीचे हम लिखेंगे आठ, और चार में कलर है इसमें तो ऊपर चार लिख देंगे। फिर उसके बाद दसवां क्वेश्चन में भी आपने ऐसे ही करना है। टोटल है इसमें हाफ पोर्शन यानी आधा और आधा, दो भाग हैं इसके, तो एक बटे दो कर लेते हैं, यानी दो भाग हैं तो दो लिख दिया और एक भाग में इसमें कलर है, ठीक है। तो इस तरह से आपने क्वेश्चन नंबर एक कर लेना है।
अब क्वेश्चन नंबर दो में ये कह रहा है कि दी हुई भिन्न के अनुसार भागों को छायांकित कीजिए, यानी जो भी भिन्न दी गई है उसके अनुसार इनको छायांकित करना है। तो हमारे पास है ये क्वेश्चन दूसरे का फर्स्ट पार्ट है जो, ठीक है। तो ये चित्र दिया गया है और इसमें ये बोल रहा है कि एक बटे छः भाग को छायांकित करना है इसके, और इसके एक बटे चार भाग को, ठीक है, और इसके एक बटे तीन भाग को छायांकित करना है। तो एक बटे छः का मतलब है छः टोटल भाग हैं, ठीक है। एक बटे छः का मतलब है कि इसके टोटल कितने भाग हैं, छः, और उनमें से एक भाग को छायांकित करना है, तो इसके एक भाग में शेड करनी है, तो ये आपके लिए छोड़ देता हूँ। और दूसरे में क्या है, दूसरे में भी ऐसे ही है, एक बटे चार का मतलब है कि इसके चार भाग हैं, ठीक है, और चार भाग हैं इसके टोटल, और एक भाग में छायांकित करना है। और तीसरे में तीन भाग हैं, तो तीन एक बटे तीन है जो, और एक को छायांकित करना है। तो इस तरह से आपने इसके तीनों पार्ट कर लेने हैं, ठीक है। तो ये देखिए इसमें छः भाग में से एक भाग को छायांकित कर दिया है, ठीक है, तो एक बटे छः हो गया ये। इसमें चार भाग में से एक भाग को छायांकित कर दिया, एक बटे चार हो गया। और इसमें तीन भाग में से एक भाग को छायांकित कर दिया, तो एक बटे तीन ये बन गया। तो इस तरह से आपने करना है। और इसमें भी सेकंड पार्ट है जो, इसमें भी आपने ऐसे ही करना है। तो ये है जैसे आपके पास तीन बटे चार, क्या है, तीन बटे, तो अब जैसे ये बॉल है इसमें कितने भाग हैं टोटल, चार भाग हैं, तो चार भाग टोटल हैं और तीन भाग इसके शेड करने हैं, तो तीन भागों में आपने इसमें कलर करना है, आप कर लीजिएगा। और इसमें अगले क्वेश्चन में फिफ्थ में देखिए नौ टोटल हैं, तो नौ नीचे है और चार भाग में इसमें कलर करना है, तो चार ऊपर आ जाएगा। तो चार बटे नौ तभी बनेगा जब आप चार डब्बों में कलर कर लोगे। तो ये आपके लिए छोड़ देते हैं। अब क्वेश्चन नंबर तीन है जो ये कह रहा है कि निम्न में यदि कोई गलती है तो पहचानिए। तो अब आपको एक बटे दो कहा गया इसने पहले चित्र में, तो ये देखिए त्रिभुज का चित्र है जो, ये कह रहा है कि ये एक बटे दो भाग जो है छायांकित है, लेकिन ये एक बटे दो भाग छायांकित नहीं है। अगर एक बटे दो करना है तो आधा होना चाहिए, आधे का मतलब इस तरह से ये छायांकित हो सकता है, ठीक है। तो ये आधा भाग होगा तब हम एक बटे दो इसको कहेंगे। फिर दूसरे चित्र में देखिए इसमें इसमें जो चार भाग हैं वो बराबर नहीं है चारों के चार, तो ये चारों के चार बराबर होने चाहिए। तो जैसे हम इस तरह से बनाएंगे तो ये चारों भाग जो हैं इस तरह से बनने चाहिए और उनमें से फिर एक भाग को आपने छायांकित करना है, तो ये एक बटे चार बनेगा। ठीक है, तो ये गलती है इसमें। और जो लास्ट वाला दिया गया है इसमें भी चारों भाग बराबर नहीं है, तो चारों भाग बराबर होंगे जब तभी हम उसको एक बटे तीन बटे चार लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं? तीन बटे चार, ये तब ये तीन बटे चार होगा। तो इस तरह से ये गलतियां हैं, आपने इनको ठीक करके लिखना है। अब अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। आगे क्वेश्चन नंबर चार में पढ़िए, ये कह रहा है कि आठ घंटे एक दिन की कौन सी भिन्न होगी। आठ घंटे और एक दिन की भिन्न बनानी है, तो हमें पता है आठ घंटे हैं, कितने हैं? आठ घंटे और एक दिन, एक दिन का मतलब नीचे एक दिन आएगा। लेकिन अब ये कहता है कि एक दिन में कितने घंटे होते हैं? चौबीस घंटे होते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। तो हम चौबीस को नीचे लिख लेंगे, तो ये आ जाएगा आठ बटे चौबीस। अब इनको हम काट सकते हैं क्योंकि आठ और चौबीस आठ के पहाड़े में दोनों आते हैं, तो आठ एकम आठ पे और आठ तीन चौबीस, तो ये एक बटे तीन भिन्न बन जाएगी। ठीक है, तो अगर ये कटते हैं तो उनको काट भी सकते हैं हम, तो एक बटे तीन ये भिन्न बन गई क्वेश्चन नंबर चार में। अब क्वेश्चन नंबर पाँच में ये कहता है कि चालीस मिनट और एक घंटे की भिन्न बनाइए। तो चालीस मिनट और एक घंटे की भिन्न बनानी है, तो चालीस मिनट और बटे एक घंटा, ठीक है, तो एक घंटे में कितने मिनट होते हैं? तो वो होते हैं साठ, तो ये आ जाएगा चालीस बटे साठ, क्योंकि ये मिनट में है तो ये भी मिनट में बनाना है हमने। ये घंटे में था तो दिन भी हमने घंटों में बना लिया था। अब ये जीरो के साथ जीरो कैंसिल हो सकती है, ठीक है, अगर ये कैंसिल होती हैं तो कैंसिल कर दो। अब ये दो चार और छः जो है दोनों के दो के टेबल में आते हैं और दो से कट हो सकते हैं, तो दो दूनी चार होते हैं, दो तीन छः होते हैं, तो ये आ जाएगा दो बटे तीन आपका फ्रैक्शन। पांचवें का ये आंसर आ जाएगा। फिर छठे क्वेश्चन पे चलते हैं। अब क्वेश्चन नंबर छः पढ़िए। क्वेश्चन नंबर छः में क्या है, आर्य, अभिमन्यु और विवेक तीन दोस्त हैं, ठीक है। तो जो आर्य है वो क्या करता है, दो सैंडविच लेके आता है, और अभिमन्यु और विवेक जो उसके दोस्त हैं वो कोई भी सैंडविच नहीं लेके आए, वो अपना भोजन भूल गए घर पे। स्कूल में जब आए तो इसके पास दो सैंडविच है, तो आर्या बोल रहा है कि चलो कोई बात नहीं, आ, मैं अपने सैंडविच में से आप लोगों को दे दूंगा। तो अब हम सैंडविच को, इन दो सैंडविच को किस प्रकार से बांटे कि इन तीनों को बराबर भाग मिलें, ठीक है। इसका पहला पार्ट है जो वो कह रहा है कि इन दो सैंडविच को तीन बच्चों में बांटना है ताकि तीनों को बराबर भाग मिले। तो हम क्या करते हैं, एक सैंडविच के तीन भाग कर लेते हैं, जैसे ये एक, दो और ये तीन, तो तीनों में बराबर हो जाएगा, एक एक पार्ट तीनों को दे दिया, ठीक है। तो एक बट्टे तीन आर्य को मिल गया, और ये एक बट्टे तीन मिल गया, और ये एक बट्टे तीन मिल गया, ठीक। फिर इसके भी हम तीन भाग कर लेते हैं, तो इसके भी ऐसे ही एक बट्टे तीन मिल गया। अब जैसे ये है, ये आर्या ने ले लिया, ये भी आर्या को मिल गया। अब टोटल पीस कितने बन गए हैं, तीन तो इसके बन गए, तीन इसके बन गए, तो कुल कितने पार्ट्स हो गए हैं दोनों सैंडविच के, तो दोनों सैंडविच के कुल छः पार्ट हो गए हैं, ए तीन और तीन छः। तो हम क्या करेंगे, टोटल जो होते हैं वो नीचे लिख लेते हैं, छः पार्ट हो गए। और एक को आर्या को कितने मिले, एक पीस तो ये मिल गया, एक पीस ये मिल गया, तो कितने पीस मिल गए, दो। तो ऊपर दो लिख लेते हैं, तो दो बटे छः है। तो दो बटे छः जो है, अभी दो के टेबल में आते हैं दोनों, तो दो एक कम दो और दो तीन छः, तो एक बटे तीन भाग जो है इसको आर्या को मिला, एक बटे तीन भाग ही अभिमन्यु को मिला और एक बटे तीन भाग ही विवेक को मिला, क्योंकि ये दूसरा पार्ट जो है अभिमन्यु को मिल जाएगा और तीसरा जो है विवेक को, क्योंकि तीनों को बराबर मिला है, ठीक है। तो इस तरह से ये सैंडविच का प्रत्येक बच्चे को एक बटे तीन भाग मिलेगा। और एक सैंडविच में से कितना मिला है भाई दोनों को, सभी को, तो प्रत्येक सैंडविच में से भी एक बटे तीन भाग मिलता है, ठीक है। और दोनों सैंडविच में से भी एक बटे तीन भाग, यानी तीसरा हिस्सा मिलता है एक बच्चे को, ठीक है। तो ये इस तरह से आपने क्वेश्चन कर लेने हैं, तो दोनों का आंसर एक बटे तीन आएगा, दोनों ए और बी जो पार्ट हैं। फिर उसके बाद क्वेश्चन नंबर सात पे चलते हैं। अब क्वेश्चन नंबर सात में ये कहता है कि कंचन के पास टोटल तीस ड्रेसें हैं, ठीक है। कितनी है टोटल, जो टोटल होता है, जब भिन्न भी लिखनी होती है ना, तो जो टोटल होता है उसे नीचे लिखते हैं। मैंने शुरू में ही कह दिया, तो टोटल कितनी ड्रेस हैं, तीस, तो तीस हमने नीचे लिख दिया। और उसमें से बीस ड्रेस उसने रंग ली, तो जितनी उसने रंग ली उसकी भिन्न निकालनी है, तो उसने कितनी रंग दी, बीस रंग दी तीस में से, तो बीस ऊपर आ जाएगा। जीरो से जीरो कैंसिल कर दो, दो बटे तीन भिन्न जो है उसने रंग दी है, ठीक है। फिर ये तो सातवां क्वेश्चन था। आठवें में चलिए, आठवें में क्या कहते हैं कि दो से बारह तक की प्राकृतिक संख्याएं लिखिए, अभाज्य संख्याएं उनकी कौन सी भिन्न है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, अब आपके पास है क्वेश्चन नंबर आठ में ये कह रहा है कि दो से बारह तक की सभी अभाज्य संख्याएँ लिखिए। तो हमने दो से बारह तक की सभी अभाज्य संख्याएँ लिख ली हैं, नहीं सभी संख्याएँ लिख ली हैं, ठीक है, सभी पूर्णांक प्राकृतिक संख्याएँ दो से बारह तक लिख ली हैं। तो टोटल ये है ग्यारह। तो ये टोटल कितनी संख्याएँ हैं? एक, दो, तीन, ये सभी ग्यारह संख्याएँ हैं टोटल। और अभाज्य संख्याएँ क्या होती हैं? जो किसी के भी टेबल में ना आए, बस अपने ही टेबल में आए, अपने ही पहाड़े में आती हैं, अपने से अलग किसी पहाड़े में नहीं आती। तो दो, तीन, पाँच, सात और ग्यारह, तो ये पांच अभाज्य संख्याएं हैं। तो हम इनकी भिन्न लिखेंगे तो भिन्न आ जाएगी। टोटल कितनी है? ग्यारह नीचे लिखेंगे, और कितनी अभाज्य संख्याएं हैं? पाँच ऊपर लिखेंगे, तो ये आपका आंसर आ जाएगा। क्योंकि ये किसी के टेबल में नहीं आती दोनों, तो ये फ्रैक्शन आ जाएगी। आठवां क्वेश्चन। अब आपके पास नौवां क्वेश्चन है। तो इसमें देखिए ये कह रहा था कि 102 और 113 तक की प्राकृतिक संख्याएं लिखिए और अभाज्य संख्याएं इनकी कौन सी भिन्न है। तो 102 से 113 तक की अभाज्य संख्याएं लिख ली हैं, तो ये कुल कितनी है? 12 है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तो ये 12 अभाज्य संख्याएं हैं, ठीक है। और अभाज्य कुल 12 संख्याएं हैं ये, और अभाज्य संख्याएं कितनी हैं इनमें? 103 है, 107 है, 109 और 113। तो ये चार अभाज्य संख्याएं हैं इसमें, तो इसकी भिन्न बन जाएगी। कुल 12 है और चार इसकी अभाज्य संख्याएं हैं, तो चार के टेबल में दोनों आती हैं, तो चार एक के चार, चार तीन बारह, तो एक बटे तीन जो है इसकी भिन्न आ जाएगी। ठीक है बच्चों, तो आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ। ओके, thank you, जय हिंद।